Hello friends, hi tech Anupam में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से paytm के जरिए हम पैसे transfer कर सकते हैं। आप paytm के जरिए किसी के भी bank account में पैसे आसानी से transfer कर सकते हैं। किसी की UPI ID है या नहीं है, फिर भी आप पैसे transfer कर सकते हैं और UPI ID के हेल्प से भी आप पैसे transfer कर सकते हैं। paytm वॉलेट में भी पैसे transfer कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आज आपको बहुत से तरीके बताऊंगी कि किस तरह से आप पैसे transfer कर सकते हैं। इसके लिए वीडियो के साथ आप आखिर तक बने रहें और जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं दो ऑप्शन पे और UPI money transfer, इन दोनों ही तरीकों से हम पैसे कैसे transfer कर सकते हैं ये मैं आज आपको इस वीडियो में करके दिखाऊंगी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम देखेंगे वॉलेट टू wallet transfer, यानी कि मैं अपने paytm वॉलेट से दूसरे के paytm वॉलेट में आपको पैसे transfer कर कर दिखाऊंगी। आप अपने paytm वॉलेट से दूसरे के bank account में भी पैसे transfer कर सकते हैं। तो पहला तरीका हमारा क्या है, वॉलेट टू wallet transfer. उसके लिए हमने अपनी paytm ऐप को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद ये देखिए, ये जो स्क्रीन है ये हमारे सामने खुल जाती है। इसमें जो ऑप्शन है पे और UPI money transfer, जो मैंने आपको दिखाया था, वो दोनों ऑप्शन हमें दिखाई दे रहे हैं स्क्रीन पर। हमें अगर paytm वॉलेट से दूसरे के paytm वॉलेट में पैसे transfer करने हैं तो हम यहाँ पे पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे पर क्लिक कर देना है। हमने यहाँ पे पर क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद ये स्क्रीन हमारे सामने खुल जाती है। अब हमें यहाँ मोबाइल नंबर एंटर करना है। या तो अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट से आप सेलेक्ट कर लीजिए या फिर आप मोबाइल नंबर एंटर कर दीजिए। मैंने यहाँ लिस्ट से सिलेक्ट कर लिया है नाम। ये देखिए, मैंने यहाँ नाम सेलेक्ट कर लिया है अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट से और मैं यहाँ अब अमाउंट भरूंगी। तो अब हमें यहाँ अमाउंट भरना है, जितना भी आप अमाउंट transfer करना चाहते हैं। अमाउंट क्लिक करने के बाद अब मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, ये देखिए दो ऑप्शन ये हमें दिखाता है कि या तो आप अपने bank account से सीधे, सीधे transfer कर दीजिए या फिर paytm वॉलेट से कर दीजिए। मैंने यहाँ क्लिक करा है paytm वॉलेट पर, पहले सिलेक्ट है bank account, मैंने यहाँ paytm वॉलेट सेलेक्ट कर दिया है और उसके बाद पे सिक्योरली पर मैंने क्लिक कर दिया है। इस तरह से आप क्लिक करेंगे तो आपके bank account के बजाय वॉलेट से वॉलेट में पैसे transfer हो जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, मेरे paytm के वॉलेट से दूसरे के paytm वॉलेट में पैसे आसान से transfer हो गए हैं। तो अब मैं अब आपको दूसरा तरीका सिखाऊंगी। दूसरा तरीका हमारे पास क्या है कि हम UPI money transfer भी कर सकते हैं। UPI money transfer का क्या फ़ायदा है? UPI money transfer के जरिए आप अपने अकाउंट से सीधे दूसरे के bank account में पैसे transfer कर देते हैं और इससे किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होती और ये बिल्कुल ही सिक्योर है। उसके लिए आपको UPI ID आपकी होनी चाहिए, bank account से आपका अकाउंट लिंक होना चाहिए। तो उसके लिए दोस्तों, आप मेरी एक वीडियो मैंने चैनल पर डाल रखी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी किस तरह से UPI ID आप बना सकते हैं और पैसे transfer कर सकते हैं। तो आप उसके जरिए आसान से पैसे transfer कर दीजिए। तो UPI money transfer आपको कैसे करनी है, यहाँ नाम लिखना है या फिर मोबाइल नंबर लिखना है। तो इसके जरिए आप UPI money transfer कर सकते हैं। अगर सामने वाले की UPI ID है तो सिर्फ आप नाम लिखें या फिर मोबाइल नंबर लिखें, डायरेक्ट पैसे transfer आसानी से हो सकते हैं। और ये क्लिक करने के बाद आप पैसे transfer कैसे करेंगे ये हम इस वीडियो में देखते हैं। तो हमें कहाँ क्लिक करना है, UPI money transfer पर। मैं तो मैंने यहाँ UPI money transfer पर क्लिक कर दिया है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से UPI money transfer करते हैं तो वही वाली स्क्रीन खुल गई है जो मैंने अभी आपको दिखाई थी। यहाँ हमें नाम लिखना है, फिर मोबाइल नंबर लिखना है जिसके पास भी हम पैसे भेजना चाहते हैं। इस, इस तरह से पैसे भेजने के लिए सामने वाले की भी UPI ID होनी चाहिए। तो UPI ID आपको कैसे बनानी है इसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक डाल दूंगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कॉन्टैक्ट लिस्ट से सिलेक्ट कर लिया क्योंकि जिसके पास मैं पैसे भेजना चाहती हूँ उसकी भी UPI ID है। तो मैंने यहाँ नाम लिखकर वहीं से सर्च कर कर मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से आप भी कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद फिर हमें यहाँ अमाउंट लिखना है कि कितना अमाउंट है, और इसने दिखा दिया है कि इसके UPI ID ये है। आपका phone number at the rate Paytm by default UPI ID बन जाती है। तो हमने यहाँ अमाउंट लिखना है, जैसे कि मैं यहाँ हंड्रेड रुपये आपको सेंड करके दिखाऊंगी। तो मैंने यहाँ लिख दिए हैं हंड्रेड रुपये अमाउंट। तो ये देखिए दोस्तों, वन ज़ीरो ज़ीरो हंड्रेड रुपये। अब हम यहाँ मैं आपको सेंड करके दिखाऊंगी कि हंड्रेड रुपये हम किस तरह से सेंड कर सकते हैं। bank account से आपकी ज़रूर से ज़रूर आपका अकाउंट लिंक होना चाहिए और जो आपके bank account में फ़ोन नंबर है वही आपका paytm में होना चाहिए, तो ही आप UPI ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो लिखने के बाद फिर ये हमसे मांगता है UPI PIN. तो UPI PIN आपको यहाँ डालनी है क्योंकि UPI ID अगर आपने बनाई है तो UPI PIN भी आपको बनानी पड़ेगी, उसके बिना आपकी ट्रांजेक्शन कंप्लीट नहीं हो सकती। तो हमने यहाँ अपनी UPI PIN डालनी है। UPI PIN डालने के बाद जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमारा जो प्रोसेस है ये money transfer का ही कंप्लीट हो जाएगा। और इस तरीके के जरिए आपके bank account से पैसे निकल कर सीधे दूसरे के bank account में पैसे चले जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, जो मेरी ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट हो चुकी है, सक्सेसफुल हो चुकी है और उन्होंने मुझे एक स्क्रैच कार्ड भी दिया है। उसको स्क्रैच कर लें या फिर इसको इसने इसमें गायब हो गया तो ये दिखा रहा है कि अप टू हज़ार रुपये का कैशबैक मेरे को मिल सकता है, लेकिन मुझे अभी और भी ट्रांजैक्शन करनी होगी। तो इस तरह से ऑफर paytm आपको बार बार देता रहता है। तो दोस्तों ये था हमारा सेकंड तरीका जिसके जरिए हम, जिसमें क्या है कि हमारी खुद की UPI ID है और सामने वाले की भी UPI ID है, तो तुरंत पैसे transfer हो जाते हैं, किसी प्रकार का कोई हेडेक नहीं होता। तीसरा तरीका है हमारा बैंक to bank transfer, यानी कि हमारे bank account से पैसे निकलकर दूसरे के bank account में डायरेक्ट चले जाएंगे, चाहे उसकी UPI ID है या नहीं है। तो हमने उसके लिए फिर दोबारा UPI money transfer पर क्लिक करना है। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ क्लिक किया UPI money transfer पर, और अब जो ऊपर ऑप्शन है उस पर हमें क्लिक नहीं करना है। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि कहाँ से आपको क्लिक करना है। ये देखिए जो, जो ये दो तीन ऑप्शन है ये खुलेंगे, उसके बाद आप यहाँ क्लिक करेंगे। लेकिन आप bank to bank transfer करने के लिए आपको सामने वाले का bank account नंबर पता होना चाहिए, आईएफएससी कोड पता होना चाहिए और उसका नाम पता होना चाहिए। तो आप कहाँ क्लिक करेंगे, UPI money transfer के बाद आप क्लिक करेंगे जो यहाँ नीचे ऑप्शन है एंटर bank account, यहाँ आपको क्लिक करना है। पहले हमने कहाँ क्लिक किया था, ऊपर जहाँ मोबाइल नंबर एंटर करना था, अब यहाँ क्लिक करना है एंटर bank account. इससे सामने वाले की UPI ID हो या ना हो, आप सीधे उसके bank account में पैसे transfer कर सकते हैं। उस क्लिक करने के बाद फिर आपके पास ऐसे ऑप्शन खुल जाएंगे कि आपको bank account एंटर करना है, नंबर I F S C code enter करना है और अकाउंट होल्डर का नेम एंटर करना है और एक ऑप्शन आपके सामने आता है कि आप फ़ोन नंबर भी एंटर करें। तो दोस्तों इस जरिए से हम पैसे किस तरह से transfer कर सकते हैं ये मैं आपको अभी इस वीडियो में करके दिखाती हूँ। तो हमने क्या करना है, paytm पर जाना है। paytm पर जाकर अब हम ये जो विंडो हमारे सामने खुल जाएगी पे और UPI money transfer की, इसमें से हमें यूपीआई मनी पर transfer पर क्लिक करना है। क्योंकि अब हम बैंक to bank transfer करना चाह रहे हैं तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था कि हमें कहाँ क्लिक करना है, ऊपर वाले ऑप्शन पर नहीं, नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है जहाँ लिखा है कि bank account में transfer करने हैं पैसे। उसके बाद वही ऑप्शन हमारे सामने खुल गए हैं जो मैंने आपको अभी दिखाए थे। हमें यहाँ बैंक अकाउंट नंबर डालना है, उसके बाद हमें I F S C code डालना है। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि सामने वाले का bank account नंबर क्या है, I F S C code अलग है। और अगर आप UPI money transfer करते हैं, सामने वाले की भी UPI ID है, तो फिर आपको ये लिखने की जरूरत नहीं है कि किस अकाउंट में पैसे transfer करना चाहते हैं। तो अब हमने I F S C code लिख दिया है। उसके बाद अब हम अकाउंट होल्डर का नाम लिखेंगे। अकाउंट होल्डर का जो भी bank account में नाम है आपको सिर्फ वही लिखना है, स्पेलिंग्स आपके मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, अकाउंट नंबर की भी और I F S C code भी आप गलत नहीं होना चाहिए। वैसे तो ये अपना डिटेक्ट करके बता देता है कि आपका I F S C code invalid है, लेकिन फिर भी आप ध्यान रखें कि आप सही लिखें। नाम लिख दिया। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास वो है मोबाइल नंबर का, और ये है ऑप्शनल, ये हम ना लिखें तो भी चलेगा। तो हमने क्या करना है, नहीं लिखते हम, हम राइट प्रोसीड कर देते हैं। उसके बाद ये पूछता है कि एक बार और आप bank account number एंटर करें, क्योंकि paytm भी ये चाहता है कि हम कोई गलती ना करें, जहां हम पैसे भेजना चाहते हैं हम वहीं डायरेक्ट पैसे भेजें। इसलिए हमने क्या करा, यहाँ दोबारा हमने bank account नंबर लिख दिया है जहाँ भी हम पैसे भेजना चाहते हैं और कर दिया कंफर्म। अभी हमसे पूछता है कि कितना अमाउंट हम भेजना चाहते हैं, तो अब हम यहाँ अमाउंट जैसे कि मैं इक्कीस सौ रुपये भेज रही हूँ तो मैंने इक्कीस सौ पर क्लिक कर दिया। उसके बाद हम यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। तो प्रोसीड पर हम क्लिक करने के बाद ये UPI PIN मांगता है, क्योंकि दोस्तों मेरे bank account से पैसे कैसे निकालेगा ये, इसके पास दो जरिए हैं, या तो मैं डायरेक्ट मेरे डेबिट कार्ड का यूज़ करूँ या फिर यूपीआई का यूज़ करूँ। तो मैंने यहाँ UPI ID का यूज़ किया, पिन डाली और देखो पैसे transfer हो गए। बहुत ही जल्दी विद इन सेकंड आपकी प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है और आपके पास मैसेज भी डिस्प्ले हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, बैंक का भी मेरे पास मैसेज आ गया है कि इक्कीस सौ रुपये मेरे bank account से कट चुके हैं और पैसे transfer हो चुके हैं। देना दोस्तों, हाईटेक Anupam के साथ बने रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को।